हेलो, आज हम लोग विद्युत आवेश के बारे में फिर पढ़ते हैं। विद्युत आवेश के बारे में हम लोग एक एक वीडियो और देखा होगा आप लोगों ने, हमने डाल रखा है, परंतु इसे फिर से हम लोग पढ़ते हैं क्योंकि इस पूरी किताब को समझने के लिए विद्युत आवेश के बारे में जानकारी बहुत ज़रूरी है। तो हम लोग इस विद्युत आवेश को फिर से पढ़ते हैं। तो विद्युत आवेश की पुरानी डेफिनेशन वही रहेगी जो पहले वीडियो में बताई गई है, वही है। विद्युत आवेश पदार्थ का एक ऐसा गुण है जो केवल कुछ ही मूल कणों पर पाया जाता है। बीसवीं सदी के शुरुआत तक केवल तीन मूल कण इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन व न्यूट्रॉन की खोज हुई थी। ये तीनों कण मिलकर परमाणु बनाते हैं और परमाणु मिलकर पदार्थ का निर्माण करते हैं। अब ये देखा गया कि इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन जो दो मूल कण थे, इन पर यह गुण पाया जाता है, अर्थात विद्युत आवेश इन दोनों कणों पर पाया जाता है, जबकि न्यूट्रॉन पर इस प्रकार का कोई गुण नहीं होता, अर्थात न्यूट्रॉन विद्युत उदासीन माना जाता है, अर्थात अनावेशित माना जाता है। इन कणों पर जिन पर आवेश पाया जाता है उनको आवेशित कण कहा जाता है। तो इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन जो है प्राकृतिक रूप से आवेशित कण है। अब उसके बाद ये देखा गया कि इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन जब पास में होते हैं तब वो प्रतिकर्षित करते हैं। इसी प्रकार प्रोटॉन प्रोटॉन पास में होते हैं तो प्रतिकर्षित करते हैं, परंतु इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन जब पास में होते हैं तो आकर्षित करते हैं। इससे निष्कर्ष निकाला गया कि ये जो विद्युत आवेश है इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन पर, उनका व्यवहार अलग अलग है। इस आधार पर इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन के विद्युत आवेश को दो दो भागों में बांट दिया गया। तो यह कहा जा, माना गया कि इलेक्ट्रॉन पर जो आवेश है वो ऋण आवेश है, ऋण विद्युत आवेश है, और प्रोटॉन पर जो आवेश है वो धन विद्युत आवेश है। इसके बाद हम लोगों ने और पढ़ा था कि वो उसका विद्युत आवेश को हम और भी दूसरे तरीके से भी समझ सकते हैं कि जब हम लोग दो भिन्न भिन्न वस्तुओं को आपस में रगड़ते हैं, ये वीडियो मैंने डाला था पहले, ये भिन्न भिन्न वस्तुओं को जब हम आपस में रगड़ते हैं कि जैसे कांच की छड़ को रेशम के कपड़े से या सिल्क से रगड़ा जाए तो इन वस्तुओं पर भी वैद्युत आवेश आ जाता है, यानी इस प्रकार का गुण आ जाता है कि वे छोटे छोटे टुकड़ों को अपनी ओर आकर्षित करते हैं, कागज के छोटे छोटे टुकड़ों को। यह घटना कहलाती है विद्युतीकरण, यानी आपस में रगड़ने पर जो विद्युत आवेश उत्पन्न होता है इस घटना को कहते हैं विद्युतीकरण, और उन पदार्थों को कहा जाता है विद्युतमय। जब ये गुण ग्रहण कर लेते हैं तो पदार्थ विद्युतमय कहलाते हैं। अब इसको और आगे समझते हैं कि और इस विद्युतीकरण को समझाने के लिए हम लोग पहले मुक्त इलेक्ट्रॉन मॉडल फिर से समझते हैं। मुक्त इलेक्ट्रॉन मॉडल क्या है? जैसे ये पदार्थ है, पदार्थ परमाणुओं से मिलकर बना होता है, हम सभी जानते हैं। अब परमाणु को अगर हम अलग से देखें तो परमाणु की संरचना के बारे में हम लोग पढ़ चुके हैं जो विभिन्न वैज्ञानिकों ने दी है कि परमाणु के मध्य में एक धनावेशित नाभिक होता है जिसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पाए जाते हैं और इनके चारों ओर जो ऋणावेशित इलेक्ट्रॉन हैं वो चक्कर लगाया करते हैं। और एक परमाणु में जितने प्रोटॉनों की संख्या होती है उतनी ही इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है। इस प्रकार अगर कुल आवेश देखा जाए, कुल विद्युत आवेश एक परमाणु का वो शून्य होता है, इसलिए परमाणु को विद्युत उदासीन माना गया है। और ये जो मध्य के भाग में जहाँ पर प्रोटॉन न्यूट्रॉन एक छोटे से जगह पर होते हैं उसको नाभिक कहा जाता है। तो इस प्रकार नाभिक में प्रोटॉनों की संख्या और उसके चारों ओर वित्तीय कक्षाओं में चक्कर लगाते इलेक्ट्रॉनों की संख्या समान होती है और कुल विद्युत आवेश परमाणु पर शून्य होता है। इसीलिए यह भी माना जाता है कि प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन पर समान आवेश होता है, लेकिन उनकी प्रकृति विपरीत होती है, यानी इलेक्ट्रॉन पर ऋणावेश माना गया, प्रोटॉन पर उतना ही धनावेश माना गया है। अब ये देखा गया कि जो इलेक्ट्रॉन नाभिक से बहुत दूर कक्षाओं में घूमते हैं, चक्कर लगाते हैं, उन पर नाभिक का आकर्षण कम होने के कारण वे कभी-कभी अपने परमाणु को छोड़ देते हैं। परमाणु को छोड़ने के बाद ये पदार्थ में स्वतंत्र हो जाते हैं, तो परमाणु को धनायन कहने लगते हैं और इन स्वतंत्र इलेक्ट्रॉनों को मुक्त इलेक्ट्रॉन कहा जाता है। और ये मुक्त इलेक्ट्रॉन इन धनायनों के बीच में इधर-उधर गतिशील बने रहते हैं, जबकि धनायन फिक्स होते हैं, रुके रहते हैं, अपने स्थान पर ही रहते हैं। इनको मुक्त इलेक्ट्रॉन कहा जाता है। अब इन मुक्त इलेक्ट्रॉनों को पदार्थ से अगर निकालना हो तो कुछ ऊर्जा इन्हें देनी पड़ती है, अदरवाइज ये इलेक्ट्रॉन इसी में पदार्थ के ही अंदर रहते हैं, क्योंकि धनायन इनको अपनी ओर आकर्षित रखते हैं। और इन इलेक्ट्रॉनों को हम किसी पदार्थ से तीन प्रकार से निकाल सकते हैं, या तो गर्म करके, या इस पर प्रकाश डाल के, या इसके पास में कोई प्रबल विद्युत क्षेत्र लगाकर। तो इन तीन प्रकार से इन इलेक्ट्रॉनों को निकाल सकते हैं। गर्म करने पर इलेक्ट्रॉनों को निकालना ये कहलाता है तापीय उत्सर्जन, और प्रकाश डालने से प्रकाश वैद्युत उत्सर्जन कहलाता है, और जो वैद्युत क्षेत्र के द्वारा जब इलेक्ट्रॉनों को बाहर निकाला जाता है इसको क्षेत्र उत्सर्जन कहा जाता है। और जो ऊर्जा इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने के लिए पर्याप्त होती है उसको कहते हैं कार्यफलन। तो प्रत्येक पदार्थ का कार्यफलन निश्चित होता है, लेकिन अलग-अलग होता है। अब जब हम दो, मान लीजिए ये दूसरी कोई वस्तु है, अब इनको आपस में जब हम रगड़ते हैं तो रगड़ने में जो हम लोग कार्य करते हैं वही ऊर्जा इन इलेक्ट्रॉनों को मिल जाती है और ये इलेक्ट्रॉन एक पदार्थ से दूसरे पदार्थ में चले जाते हैं। जिसका कार्यफलन कम होता है उससे निकलकर जिसका कार्यफलन ज़्यादा होता है जिस वस्तु का उसमें चले जाते हैं।
इस प्रकार दोनों वस्तुएँ इस पर धनावेश की अधिकता हो जाती है और इस पर ऋणावेश की अधिकता हो जाती है। अब ये मान लीजिए कि एक ही इलेक्ट्रॉन केवल एक वस्तु से दूसरी वस्तु में गया तो इन दोनों पर जो आवेश की मात्रा होगी वह न्यूनतम होगी, इससे कम मात्रा आवेश की नहीं हो सकती है। अब एक वैज्ञानिक मिलिकॉन थे, उन्होंने अपने ऑयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट से ये प्रूव किया या निष्कर्ष निकाला कि कोई भी जो वस्तु आवेशित होती है उस पर न्यूनतम आवेश 1.6 point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलाम होता है। इस आधार पर यह निष्कर्ष निकाला गया कि इलेक्ट्रॉन पर और प्रोटॉन पर जो न्यूनतम आवेश होता है वो 1.6 point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलाम होता है। इस मान को, आवेश की इस न्यूनतम मात्रा को स्मॉल ई से लिखा जाता है और इसको मूल आवेश या इलेक्ट्रॉनिक आवेश कहते हैं, 1.6 point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलाम। तो इस आधार पर यह निष्कर्ष निकाला गया है कि इलेक्ट्रॉन पर आ, मूल आवेश के बराबर ऋणावेश होता है और इतना ही धनावेश के बराबर प्रोटॉन पर प्रोटॉन पर इतना ही धनावेश होता है मूल आवेश के बराबर 1.6 point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलाम। अब इसी आधार पर जब ये विद्युतीकरण होता है तो अगर एक इलेक्ट्रॉन ही केवल ट्रांसफर होता है तो जिससे जाएगा उस पर प्लस वन ही आवेश उत्पन्न हो जाएगा और जिस पर आएगा इलेक्ट्रॉन उस पर माइनस वन ही आवेश उत्पन्न हो जाएगा। यदि और अधिक संख्या में इलेक्ट्रॉनों का ट्रांसफर होता है तो इसी के पूर्ण गुणज में आवेश की वृद्धि होगी। जैसे अब फार्मूला लगाएँगे हम लोग Q is equal plus minus N E, तो प्लस यूज करेंगे जिससे इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा उसके लिए और एन इलेक्ट्रॉनों की संख्या हो जाएगी, और माइनस यूज करेंगे जिस पर इलेक्ट्रॉन आएँगे तो उस पर आवेश की गणना कर लेते हैं। तो इस प्रकार से मिलिकॉन के ऑयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट से ये सिद्ध हुआ कि न्यूनतम आवेश 1.6 point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलाम होता है, जो कि इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन पर प्राकृतिक रूप से पाया जाता है। इसको समझना बहुत जरूरी है क्योंकि पूरी किताब में इसका बहुत महत्व है। बाकी बाद में, बाकी और इसके पहले वाले उसमें विद्युत आवेश का मात्रक वगैरह समझा ही दिया गया है। ठीक है, thank you.